कहीं मैंने पढ़ा था कि Hindi में बिंदी भी बोलती है, यानी हलंत हो, आधा न हो, पूर्ण विराम हो, सबका कुछ ना कुछ मतलब है। English की तरह नहीं कि Similar Sounding Words हैं और फिर उनके meanings हम लोग ढूंढते रहें। खैर, हमारे पास आज हैं Course और Coarse. दोनों की प्रोनाउंसिएशन बहुत सिमिलर है और स्पेलिंग्स में थोड़ा सा फ़र्क है, जिसके कारण इनके meanings भी बदल जाते हैं। Starting off with course. Course, C O U R S E, इसका मतलब है एक दिशा, एक पथ, एक रास्ता। इसका एक और मतलब है सिलेबस। आपने सुना होगा कंप्लीशन ऑफ द Course, है ना? चलिए एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, सेंटेंस में यूसेज देख लेते हैं, meanings को बेहतर समझ लेते हैं। The storm changed the course, यानी तूफान ने अपनी दिशा, अपना पथ, अपना रास्ता बदल दिया। ठीक, Course यानी सिलेबस का एग्जाम्पल देख लेते हैं। The course has been covered by the professor, मतलब प्रोफेसर ने सिलेबस पूरा करवा दिया। ठीक, दैट्स आल्सो Course. एक और Course है जो आपने सुना होगा, यूज भी किया होगा, कहीं ना कहीं पढ़ा ज़रूर होगा, वो है खाने से रिलेटेड। कुछ याद आया? नहीं? अच्छा, कहते हैं ना कि मेन Course में क्या है, वो वाला Course. तो स्टार्टर्स होते हैं, फिर मेन Course होता है और फिर डिजर्ट होता है, राइट? इसका एग्जाम्पल देख लें। The main course had chicken curry, यानी मेन Course, मेन खाने में चिकन करी था। ठीक ना? चलिए फिर दूसरे शब्द की ओर बढ़ ही लेते हैं। दूसरा शब्द है Course, और उस शब्द के meanings के साथ हमें डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। और इससे पहले कि मैं मीनिंग बताऊं, मैं आपको प्रोनाउंसिएशन में डिफरेंस बताती हूँ। C O U R S E यानी Course और C O A R S E यानी कॉस। बस इतना सा फर्क है ओ और औ का। तो कॉस यानी रफ या खुरदुरा। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। We sat on the log Even if it was coarse. यानी हम लॉग पर बैठ गए जबकि हमें दिख रहा था कि वो खुरदुरा था। तो बस यही डिफरेंस है Course और कॉस में। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि Confusing Words में से एक का मीनिंग याद रखूँ और दूसरे का मीनिंग जो दूसरा बचा वाला है वही होगा ना। Well, you can try that. I'll see you very soon. Bye bye.